हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं two of swords and obstacles. और देखिए ऑब्स्टिकल्स के कार्ड को अगर हम लिटरली देखें तो किसी लेवल पे किसी तरीके की रुकावटों की बात करता है, अड़चनों की बात करता है। और देखिए Capricorns, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मेरे हिसाब से किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए सबसे बड़ी रुकावट होती है हमारे नेगेटिव थॉट्स, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स। और जब भी भी हमारी लाइफ में एक्सटर्नली कोई भी इशू होता है और उसको लेके जब हम घबरा जाते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि हम अपने मन की स्थिति को इफ़ेक्ट होने देते हैं, तभी कहीं हमारी हालत इस कश्ती के समान हो जाती है। हम कहीं अपने ऊपर से संयम या फिर नियंत्रण खो देते हैं और इवेंट्स के हिसाब से बहते जाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे बहुत एक अटका हुआ आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों को लिटरली ऐसे लग सकता है कि ना तो आप आगे जा सकते हैं ना आप पीछे जा सकते हैं, और आप बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड और इग्नोर भी करते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए, आप देख के अनदेखा कर रहे हैं, आप सुन के अनसुना कर रहे हैं, और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं अपने गोल को अचीव करने के लिए, कहीं आप वो भी लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको Capricorns यही कहूँगी कि जो पट्टी आपने अपनी आंखों में बांधी हुई है उसको आप उतारें, चीज़ों को अपफ्रंट होके डील करें। अगेन जो भी एक्शंस इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं अपने मकसद को पाने के लिए आप वो ज़रूर लें, और अगर आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है तो वो भी आप ज़रूर लें। और देखिए अगर ऐसा आप करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं डेविल, and inner truth. और देखिए डेविल का कार्ड कहीं एक दो चीज़ों की बात करता है और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। ब्रॉडली स्पीकिंग देखें डेविल कहीं ऑब्सेसिव एनर्जीज़ की बात करता है, पॉजिटिवनेस की बात करता है, कहीं चीज़ों को, लोगों को किसी लेवल पे कंट्रोल या फिर डोमिनेट करने की भी बात करता है। तो देखिए फिर से स्पेसिफिकली डेविल के कार्ड को देखें तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है अपनी किसी डिज़ायर, अपने किसी गोल, अपने किसी मकसद के लिए आप बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई हर हाल में ये चीज़ तो मुझे चाहिए ही चाहिए है, ये रिलेशनशिप, ये इंसान तो मुझे चाहिए ही चाहिए हैं। कुछ लोगों के लिए देखिए यहाँ पे किसी चीज़ को लेकर सक्सेस भी रह सकती है। और देखिए जब भी भी Capricorn हम ऐसी एनर्जीज़ में आते हैं तो प्रेशर और टेंशन तो साथ में आता ही आता है, क्योंकि हम बहुत फिक्सेटेड हो जाते हैं। और शायद इसीलिए गीता में लिखा भी हुआ है, कर्म करे जा फल की इच्छा ना कर, क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा आउटकम से अटैच होते हैं तभी कहीं हम परेशान भी होते हैं। और अगर आप भी ऐसा महसूस कर रहे हैं Capricorn किसी इंसान, किसी रिलेशनशिप या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो इसी चीज़ को चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है। अगर आप अपनी लाइफ को सिंपल करना चाहते हैं, अगर आप इस प्रेशर, इस बर्डन को अपनी लाइफ से हटाना चाहते हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि या तो आप किसी इंसान को लेकर या फिर सिचुएशन, आउटकम को लेकर बहुत कंट्रोलिंग हो रहे हैं, डोमिनेटिंग हो रहे हैं, या फिर आपके आसपास कोई इंसान है या लोग हैं जो आपको कंट्रोल करना चाह रहे हैं, आपको डोमिनेट करना चाह रहे हैं। और देखिए अगर ऐसी एनर्जीज Capricorn आपकी हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए नेगेटिव इमोशंस, नेगेटिव फीलिंग से हमें पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। और अगर आपको लोग कंट्रोल कर रहे हैं तो यकीन मानिए वो आपको सिर्फ इसीलिए डोमिनेट कर रहे हैं क्योंकि आप उनको अलाउ कर रहे हैं। और ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें डर लगता है कि कहीं ये रिश्ता ख़त्म ना हो जाए, कहीं you know इस चीज़ में इशू ना हो जाए अगर हमने उनके हिसाब से चीज़ें नहीं करी। और ऐसा करके हम सिर्फ उस रिश्ते को या फिर उस चीज़ को लिंगर ऑन कर देते हैं, थोड़े टाइम के लिए लंबा कर देते हैं। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया, नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव ऊर्जा, नेगेटिव इमोशन कभी भी हमें पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं देती है। तो इस चीज़ का भी आप ख्याल रखें, किसी को अलाउ ना करें कि वो बियॉन्ड द पॉइंट आपको कंट्रोल करें, आपको डोमिनेट करें। और फिर से देखिए यहाँ पर हो सकता है बहुत सारे लोग बोलें कि मैम हम अलाउ नहीं करते हैं लेकिन वो कर रहे हैं तो हम क्या करें। तो मैं आपको यही कहूँगी कि आपका फियर शायद उनको अलाउ कर रहा है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा पॉज करके आप समझने की कोशिश करेंगे बहुत ही प्यार से आप उनको ना कहेंगे या फिर जो चीज़ें आपको ठीक नहीं लग रही हैं आप उनको कम्युनिकेट करेंगे और बियॉन्ड the point उनके हिसाब से नहीं चलेंगे, तो एक बारी उन्हें बुरा लगेगा, दो बारी, तीन बारी, तीसरी बारी वो समझ जाएंगे कि भाई आप कंट्रोल नहीं होंगे और देखिए वो कोशिश भी नहीं करेंगे। बचपन में आपने देखा होगा जो बच्चा चिढ़ता था उसे सब चिढ़ाते थे, जो नहीं चिढ़ता था उसे कोई नहीं चिढ़ाता था, जो दबता है उसको सब दबाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें और ये बहुत इम्पॉर्टेंट भी है रिलेशनशिप या किसी भी चीज़ के लिए हेल्दी रहने के लिए। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए लाइट हाउस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है डोंट डाउट योर वर्थ. तो देखिए कितनी बारी होता है ना, लोग हमें कुछ कह देते हैं और हम सेल्फ डाउट में चले जाते हैं, हमें लगता है पता नहीं हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, पता नहीं you know हम इस चीज़ के लिए केपेबल हैं या नहीं हैं। तो ये कार्ड बहुत ही क्लियरली आपको मैसेज दे रहा है कि आपने अपने ऊपर किसी भी चीज़ को लेकर डाउट नहीं करना है। आपने बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही श्योरिटी के साथ अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं विद the thought कि आप कर सकते हैं और आपके अंदर सारी पोटेंशियल है, आपके अंदर सारी कैपेबिलिटीज़ हैं उस चीज़ को अचीव करने के लिए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।